Mark chapter one verse thirty five. अंधेरा रहते बड़ी सुबह वो घर छोड़कर किसी एकांत स्थान पर चला गया जहां उसने प्रार्थना की। Yeshu जब उजाला नहीं हुआ था, जब सूरज की पहली किरणें धरती को नहीं छुई थी, तभी जाकर प्रार्थना करने लगे। हमने सुना gospel of Jesus Christ, the authority of Jesus Christ. आज हम येशु की प्रार्थना देखेंगे। येशु की प्रार्थना, the prayer of Lord Jesus Christ. ये एक अद्भुत मिस्ट्री है, भेद है, रहस्य है कि परमेश्वर परमेश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं, कि परमेश्वर परमेश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं। परमेश्वर जो खुद शरीर का रूप धारण करके हमारे बीच आया, उसने अपने आप को शून्य कर लिया, अपनी महिमा छोड़ के हमारे बीच, अपनी ग्लोरी छोड़ के हमारे बीच इंसान जैसे रहे। और जब इंसान जैसे रहे तो उन्होंने पिता के अधीन अपने आप को कर लिया। येशु प्रार्थना करने वाले व्यक्ति थे। परमेश्वर परमेश्वर से प्रार्थना करता, ये एक रहस्य है। सोचो कि ये जो परमेश्वर है, जो पूरा इंसान भी बन गया, ये अपने लिए भी प्रार्थना करता है। उसकी स्ट्रेंथ, प्रभु येशु का सामर्थ उनको मालूम है ज्यादा सोने में नहीं है, ज्यादा प्रार्थना करने में। प्रभु येशु को मालूम है कि प्रार्थना में जीवन का सामर्थ है, सोने में नहीं है। आमीन। रेस्ट में नहीं है, प्रार्थना में। और कभी ऐसा नहीं कि प्रभु येशु ने प्रार्थना किया तो वो काम नहीं किए जो उनको करने थे। उनकी प्रार्थनाएं पैसिव नहीं थी। उनकी प्रार्थना ये नहीं थी कि परमेश्वर मैं सब तेरे भरोसे छोड़ रहा हूं, मैं कुछ नहीं करूंगा। प्रभु येशु ने प्रार्थना की और वो सब जो वो करना था उनको उन्होंने किया। जहां उनको बल मांगना था बल मांगा। वो पूर्ण रूप से पिता के ऊपर डिपेंडेंट थे। और हमारा ग्रेट एग्जाम्पल प्रभु Yeshu Masih, the man of prayer, प्रार्थना करने वाला व्यक्ति। उसका काम और उसकी प्रार्थना दोनों जुड़ी हुई है। और प्रार्थना प्रभु येशु के लिए केवल पिता के साथ समय नहीं था, प्रार्थना प्रभु येशु के लिए, उनके कार्यों के लिए, उनकी सेवकाई के लिए सामर्थ्य भी था। आमीन। जब एक आदमी प्राइवेट में प्रार्थना में समय बिताता है, जब एक व्यक्ति, एक विश्वासी अकेले में प्रार्थना में समय बिताता है, उसका सामर्थ्य खुले में उसके जीवन में दिखता है, उसका प्रभाव खुले में जीवन में दिखता है। हम सबको अपने जीवन में जरूरी है कि हम भी एक समय ऐसा अकेले का बनाएं जहां पिता के साथ कम्युनियन हो सके, पिता के साथ बातें हो सके, पिता की उपस्थिति में, हुजूरी में प्रार्थना हो सके। बहुत से लोग प्रार्थना करना चाहते हैं लेकिन प्रार्थना नहीं कर पाते। बहुत से लोग के पास समय नहीं है, बहुत से लोग समय नहीं निकालते, बहुत से लोग उसकी वैल्यू नहीं समझते। बहुत से लोग नहीं समझते कि तुम कुछ नहीं कर सकते अगर वो तुम्हारे साथ नहीं है तो तुम उसके बिना कुछ नहीं कर सकते। किसी व्यक्ति को कुछ नहीं मिलता जब तक उसको ऊपर से ना मिले। और दुनिया के लोग बहुत सियाने हैं, दुनिया के लोग बहुत समझदार हैं।
जो आत्मिक जगत को पूरा इन्वॉल्व करके रखते हैं, जो अपनी भक्ति में, अपने सेक्रीफाइसेस में, अपने जादू टोने में, अपनी मूर्ति पूजा में, अपने जो भी आध्यात्मिक कार्यों को अपनी पर्सनल लाइफ से बिल्कुल जोड़ के रखते हैं। लेकिन एक विश्वासी भूल जाता है कि उसकी लाइफ का ग्रेटेस्ट रोल मॉडल प्रभु यीशु मसीह खुद एक मैन ऑफ प्रेयर था। हम्म नहीं, मैं मैं चाहता हूं हम लोग सोचें कि अगर व्यक्तिगत रूप में हम उन चेलों की जगह प्रभु यीशु के साथ होते तो प्रभु यीशु का प्रार्थना जीवन हमको कितना प्रभावित करता। हम लोग किसी भी मैन की अथॉरिटी से इम्प्रेस्ड हो जाते हैं, हम लोग किसी भी मैन के Ministry से या उसके ग्लोरियस वर्क से बहुत इम्प्रेस्ड हो जाते हैं, बट बहुत कम लोग हैं जो जानना चाहते भाई इस पावर का सीक्रेट क्या है। बहुत लोग कम लोग हैं जो जानना चाहते भाई इस मैन का सोर्स क्या है। प्रभु यीशु के पास जो सोर्स था वो सोर्स हमारे पास भी है। प्रभु यीशु के अंदर जो पवित्र आत्मा था वो हमारे अंदर भी है। सेम पवित्र आत्मा, इंफीरियर नहीं है। ओके, किसी को लगा दो लेवल के पवित्र आत्मा है, जो प्रभु यीशु को मिला वो हायर लेवल का है, जो हमको मिला वो लोअर लेवल का नहीं, एक ही पवित्र आत्मा है। और वही सामर्थी पवित्र आत्मा हमको दिया गया है ताकि वो हमारी सहायता कर सके, इवन प्रार्थना में हमारी सहायता कर सके हमको कैसे प्रार्थना करना है, क्योंकि हम नहीं जानते हमको कैसे प्रार्थना करना है, लेकिन हम प्रार्थना करने बैठते ही नहीं है, तो पवित्र आत्मा हमारी सहायता कैसे करेंगे? जब हम वो करेंगे जो हमको करना है, तब परमेश्वर अपनी सहायता उपलब्ध कराएंगे। हम सुसमाचार नहीं बांटेंगे तो पवित्र आत्मा मेरे बदले जाके सुसमाचार नहीं बांटेंगे। लेकिन हम जब अपने आप को निर्बल महसूस कर रहे हैं और हम आत्मा पे निर्भर हैं, परमेश्वर के सामर्थ पे निर्भर हैं और हम सुसमाचार प्रार्थना प्रचार करने जाएंगे तो आत्मा अभिषेक करेगा। क्यों? आत्मा मेरी निर्बलता में मेरी सहायता करता है। तो प्रभु यीशु के पास जो पवित्र आत्मा था, हमारे पास भी वही का वही पवित्र आत्मा है। प्रभु यीशु ने जितने काम किए पवित्र आत्मा के अभिषेक से किए। प्रेरितों की पुस्तक दसवें अध्याय पद संख्या अड़तीस में लिखा कि परमेश्वर ने यीशु नाजरी का ऐसा अभिषेक किया। किस चीज से किया? पवित्र आत्मा से किया, कि वो जहां गया वो लोगों को छुटकारा देता, लोगों को चंगा करता और भले काम करता गया। वही का वही पवित्र आत्मा हमको दिया गया है। जो प्रभु यीशु के पिता थे वही हमारे पिता है। ऐसे नहीं है कि वो हमारे चाचा हैं या हमारे ताऊ हैं। तुम सोचो, जिस व्यक्ति के नाम पे हम प्रार्थना करते हैं वो खुद भी प्रार्थना करने वाला व्यक्ति है। जिस व्यक्ति के नाम पे हम प्रार्थना करते हैं वो खुद भी प्रार्थना करने वाला व्यक्ति। ये क्या मिस्ट्री है कि परमेश्वर खुद परमेश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं। जब एक आदमी अपने आप को हम्बल करता है, देखो अगर हमको पृथ्वी के रेल्म में रहना है तो हमको याद रखना पड़ेगा कि ये रेल्म आत्मिक जगत से प्रभावित है और एक विश्वासी के रूप में हम जानते हैं कि हम कुछ नहीं कर सकते जब तक परमेश्वर हमारे साथ नहीं हो। तो किसी व्यक्ति को कुछ नहीं मिलता जब तक उसको ऊपर से ना मिले तो। तो कई लोग प्रार्थना इसलिए नहीं करते क्योंकि वो अपने जीवन में मदहोश है या वो अनजान है, उनको नहीं मालूम है कि जब तक विश्वासी जीवन में हम प्रार्थना करके आगे नहीं बढ़ेंगे, हम आत्मिक जीवन के फल उत्पन्न नहीं कर पाएंगे, हम अच्छे कामों में आगे नहीं बढ़ पाएंगे, हम अच्छे कामों में हार मान जाएंगे, हम दूसरों को आत्मा बचाने जाएंगे लेकिन हम बुरी तरह हार मान के वापस वहीं लौट जाएंगे जहां हम चालू किए थे। हमको निराशाएं खा जाएंगी, हमको परिस्थितियां खा जाएंगी, हमारे हर काम में हमको रुकावट मिलेगी, लाइफ में हर चीज में फ्रस्ट्रेशन मिलेगी। ये वर्ल्ड कर्स्ड है। इस पृथ्वी में इंसान के हाथों के काम कर्स्ड है और ब्लेसिंग अगर किसी को चाहिए उस व्यक्ति को प्रेयर का व्यक्ति बनना पड़ेगा। हम्म, हमारा great example Lord Jesus Christ, the man of prayer. यदि कोई व्यक्ति आज है, आप वचन सुन रहे और आप प्रार्थना कर रहे हैं, लेकिन वो प्रार्थना का सामर्थ जिसका एहसास था कि प्रार्थना में आपको मालूम है कि परमेश्वर के सिंहासन के सामने आना है और अपने जीवन में आशीषों को देखना, उसके वादों को पूरा करते देखना है, हो सकता है वो और आपके लाइफ से चला गया है। आज समझना इस बात को कि प्रभु Yeshu प्रेयरफुल मैन थे। जितना बिजी लाइफ प्रभु Yeshu की, उतनी ज्यादा प्रेयर। अब इसको अगर हम लोग अपने कॉन्टेक्स्ट में लाए, हम जितना बिजी होते हैं हम उतना कम प्रेयर करते हैं, राइट? हम जितने व्यस्त होते हैं हम उतना कम प्रेयर करते हैं। प्रभु Yeshu हजारों हजारों लोग को मिनिस्टर करते हैं। इस रात से पहले भी जब वो सिमोन और एंद्रियास के घर में हैं, उससे पहले भी उन्होंने बहुत लोगों को चंगा किया, बहुत भीड़ को मिनिस्टर किया। रात को बहुत थके होंगे, बट अर्ली मॉर्निंग सबसे पहले उठ के वो एकांत में जाके प्रार्थना करने गए। क्यों? मोर बिजी लाइफ मीन्स मेरे को और ग्रेस चाहिए। मेरा लेवल ऊंचा गया मतलब मेरे को और ग्रेस चाहिए। मेरे जीवन में परिस्थितियां हैं, मेरे को ग्रेस चाहिए। मेरे लाइफ में आगे चुनौतियां हैं, फ्रस्ट्रेशंस है, परिवार है, मेरे को प्रार्थनाएं चाहिए। जितना व्यस्त जीवन उतनी ज्यादा प्रार्थना। हम्म, हमारा जितना व्यस्त जीवन उतनी कम प्रार्थना। कितने लोग एग्री करते हैं ये बात सच है? देखो, किसी बात का सिर्फ इंटेलेक्चुअल लेवल में उसको जानना एक अलग बात होती है, पर जब ये प्रकाशना हमारे मनों में उतर जाए कि यही तो सीक्रेट है उस व्यक्ति के कभी फेल नहीं होने का, उसकी परफेक्ट लाइफ का, कि प्रेयर की वैल्यू और प्रेयर की जगह सही थी। देखो, प्रभु Yeshu ने जो कुछ किया, अगर वो परमेश्वर होके किया तो फिर उन्होंने पूर्ण रूप से अपने आप को पिता के अधीन नहीं किया। तो ऐसा नहीं कि प्रभु Yeshu किसी भी समय परमेश्वर नहीं थे, परमेश्वर थे, वही सारे परमेश्वर का सामर्थ्य उनके पास था, पर अपने आप को पूर्ण रूप से इंसान बना लिया। हमने प्रभु Yeshu का हर तरह से परखे जाना भी सुना था, राइट?
आप क्या रिजेक्टेड हैं? प्रभु Yeshu भी रिजेक्ट रिजेक्शन फील किए थे। आप, आप, आपकी निंदा होती प्रभु Yeshu की हुई थी। आपके ऊपर थूका नहीं गया, आपको झापड़ नहीं मारा गया, आपकी दाढ़ी नोची भी नहीं गई, आपको देख के उस तिरस्कृत हालत में देख के लोगों ने अपना मुंह नहीं फिर लिया। आपके अपनों ने अगर आपको नकारा भी है तो प्रभु Yeshu वचन क्या कहता है, वो अपनों के पास आया, उसके अपनों ने उसको नकार दिया। He knows rejection. Family में क्या रिजेक्शन होती है उनको मालूम है। बुरा भला सुनना क्या होता है उनको मालूम है। एक बार फरीसी उनको कहते हैं कि हम तुम्हारी तरह व्यभिचार से नहीं पैदा हुए, मतलब हम व्यभिचार से पैदा नहीं हुए। और ये अटैक कहाँ था? ये प्रभु Yeshu पे ही था। एक तो कुछ लोगों को परमेश्वर का सम्मान नहीं है, मेरे जीसस, मेरे बॉयफ्रेंड। अरे वो अगर तुम्हारा तुम्हारा भाई है तो वो राजा भी है, सम्मान करना सीखो, परमेश्वर की निंदा मत किया करो। पर दूसरी जगह हमको मनन करने की जरूरत है। Yeshu जो इंसान है, बहुत मनन की जरूरत है, क्योंकि एक परफेक्ट रोल मॉडल है तो वो प्रभु, प्रभु Yeshu मसीह है। मैं फिर बोलता हूँ, सिर्फ यही बात आज हम लोग के मनों में उतर जाए, जितनी बिजी लाइफ उतना ज्यादा प्रेयर। घमंडी आदमी प्रार्थना नहीं कर सकता है, ढीठ व्यक्ति प्रार्थना नहीं कर सकता है। जो व्यक्ति अपने ही मन की करना चाहता है एट एनी कॉस्ट, वो प्रार्थना नहीं कर सकता है। टूटे दिल के लोग परमेश्वर के करीब होते हैं, जो अपनी हार जानते हैं, जो अपने प्रलोभन जानते हैं, जो अपनी कमजोरियां जानते हैं और परमेश्वर से प्रेम करते हैं, उसकी इच्छा पूरी करना चाहते हैं। ऐसे लोग जानते हैं प्रार्थना कितनी जरूरी है। क्या आपको जय पाना है? प्रार्थना जरूरी है। बिना प्रार्थना के नहीं हो सकता। बिना प्रार्थना के गम खा जाएंगे, गम तबाह कर देंगे। इसलिए जो आदमी जिसका नाम ही उसकी मां ने दर्द रख दिया था, याबेस, याबेस के नाम का मतलब ही दर्द है। मां चली गई, दर्द छोड़ गई। तुमको परिवार से माल मिले या ना मिले, प्रॉपर्टी मिले या ना मिले, दुख और दर्द फ्री में मिलेगा, क्योंकि सब कुछ पीढ़ियों का खेल है। आदम के बाद उस पाप का प्रभाव हर पीढ़ी झेल रही है। ये आदमी पैदा होता है, इसकी मां ने क्या दर्द अनुभव किया मालूम नहीं, लेकिन इसकी मां ने इसका नाम ही रख दिया दर्द। और ये आदमी बोलता है, हम जो मेरे नाम की लिमिटेशन है हम उसमें नहीं जिएंगे। इसने अपने हाथ उठाए, इज़राइल के खुदा से दुआ किया है, खुदा तू मुझे बरकत दे, मेरी हदों को बढ़ा। और हम उस गाने को गाते हैं, ऐसा ना हो कि गम कर दे मुझे तबाह। अगर हम प्रार्थना के प्रभाव में, सामर्थ्य में नहीं जिएंगे, हमारी हमारी लाइफ बर्बाद हो जाएगी, हम हमको गम ही खा जाएंगे। अच्छा करना भूल जाओ। क्या आपको अच्छा करना है? क्या आपको भले काम करना है? और प्रार्थना नहीं करना भूल जाओ। जब भी हमारी प्रार्थना जीवन ढीला हो जाता है, क्या होता है उसका पहला प्रभाव क्या होता है? हमारे मन में अलग अलग प्रकार के विचार आने लगते हैं, हमको आत्मिक चीजें अच्छी नहीं लगती, दुनियादारी अपनी ओर खींचती है, दुनिया की बातें ज्यादा अच्छी लगती है, मन कठोर रहता है, हम अपने मन की करने लग जाते हैं। ये सब करने के बाद भी ठेस कम लगती है, क्योंकि पिता की उपस्थिति में दिल विनम्र नहीं हो रहा, पिघल नहीं रहा। घमंडी आदमी प्रार्थना नहीं कर सकता। जब भी हम प्रार्थना का जीवन छोड़ देते हैं, हम गलतियों का जीवन चालू कर देते हैं, हम संघर्ष का जीवन चालू कर देते हैं। और ये क्या संघर्ष है? ये दुनियादारी वाला संघर्ष है जो दुनिया कर रही है। प्रभु Yeshu प्रार्थना करने वाले व्यक्ति थे। तुमको आगे बढ़ना है, तुमको प्रार्थना करनी है। तुमको जय पाना है, तुमको प्रार्थना करनी है। तुम्हारा परिवार है, तुमको प्रार्थना करनी है। तुम काम करते हो, तुमको प्रार्थना करनी है। तुम्हारे जीवन में कोई दर्शन है, तुमको प्रार्थना करनी है। तुम परमेश्वर की इच्छा पूरी करना चाहते हो, तुमको प्रार्थना करनी है। तुमको जय में जीना है, तुमको प्रार्थना करनी है। जीसस के लिए हम लोग सब जाते हैं कि प्रार्थना फादर के साथ इंटीमेसी थी, प्रार्थना उनके पिता के साथ करीबी थे, वो रिश्ता था, लेकिन उसके साथ साथ वो परमेश्वर का सामर्थ भी था जो उनकी पब्लिक लाइफ में दिख रहा है। जिस व्यक्ति के जीवन में उसकी प्राइवेट लाइफ में प्रेयर का ऑल्टर बना है, उसके पब्लिक लाइफ में उस प्रेयर का इफेक्ट दिखेगा। हमको पब्लिक लाइफ ठीक करनी है तो प्राइवेट लाइफ ठीक करनी होगी। अभी सुबह हुई नहीं, पहली किरण धरती पे पड़ी नहीं, ये आदमी थका हुआ सोया, लेकिन ये सवेरे उठ के अपना उस घर से निकलकर एकांत में जाकर प्रार्थना करते हैं। कोई भीड़, कोई कंपनी, कोई फेलोशिप उनको रोक नहीं सकी प्रार्थना करने से, अलग होके पिता के लिए, पिता के उपस्थिति में जाने से। तो मैं फिर बोलता हूँ, एक ही बात हम लोग को आज अपने दिमाग में डाल लेनी है, जितनी बिजी लाइफ उतना जीसस अपने प्रेयर लाइफ को लेके कॉन्शियस है। लोग बोलेंगे अरे क्या करते रहते हो, क्या बड़बड़ाते रहते हो, इतना प्रेयर कौन करता है, इतनी भक्ति किस काम की है। ये भक्ति से ना पेट नहीं भरता है, भक्ति वक्ति करके दुनिया में पीछे हो जाओगे। कुछ करो, जीवन खराब कर रहे हो, कुछ करो। तो हम लोग अपनी लाइफ को अगर दुनिया क्या बोलती है उसके हिसाब से डालेंगे तो इसकी कोई वैल्यू नहीं है। लेकिन जो आपकी निंदा करता है वो ठीक टिंग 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 कर लेता है, घंटी बजा रहा है टिंग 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 टिंग, तब किसी की हिम्मत नहीं उनको रोक दे, किसी की हिम्मत नहीं बीच में आ जाए, किसी की हिम्मत नहीं उनको डिस्टर्ब कर दे। जब वो टिंग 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 करते हैं, कोई बेल बज जाए वो नहीं उठेंगे, राइट। लेकिन जब हम प्रार्थना करते हैं, हमको दुनिया में सबको सम्मान देना है। तो क्यों हम लोग कहीं ना कहीं उसकी वैल्यू, उस प्रेयर लाइफ की वैल्यू नहीं समझते। तो प्रभु Yeshu के काम में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं था, उनकी पब्लिक लाइफ में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं था, लोगों को जो समय दिया उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं दिया था, but never at the cost of private life.
Never at the cost of prayer life. हम में से कुछ लोग हम जैसे जी रहे हम संघर्ष करते करते ही चले जाएंगे अगर हम इन सत्य को नहीं समझेंगे तो। ये दुनिया किसी को आगे बढ़ने नहीं देती है। अच्छा काम करना कठिन है, पवित्र जीवन जीना तकलीफें आएंगी, और वह व्यक्ति जिसका प्रार्थना जीवन ठीक है उसके पास पवित्र आत्मा का सामर्थ्य रहता है, स्वर्गदूतों की Ministry अवेलेबल रहती है, फादर का स्पेशल ग्रेस रहता है। क्यों? क्योंकि दो तरीके हैं जीवन देखने के। या तो हम बोले कि भाई जो परमेश्वर ने बोला है वो होगा, जो कोई कुछ भी कर ले, और हम बैठ जाए, ये एक तरीका है। दूसरा तरीका है हम इस बात को समझे कि परमेश्वर भले ही स्वर्ग में सिंहासन पर विराजमान है, भले ही उसके वादे अच्छे हैं, भले ही उसकी चाहत अच्छी है, पृथ्वी इंसानों के हाथ में है और शैतान पृथ्वी में रुकावट लाता है, हर अच्छे काम में रुकावट है। और प्रभु Yeshu ने खुद बोला मांगो और दिया जाएगा। थोड़ा और एग्रेशन लाओ, खोजो और मिल जाएगा। थोड़ा और एग्रेशन लाओ, खटखटाओ और खोला जाएगा। बहुत से लोगों को प्रार्थना में कभी जवाब मिले ही नहीं है क्योंकि उन्होंने प्रार्थना कभी की नहीं है। अगर हमने प्रार्थना की नहीं है तो उनको प्रार्थना जवाब मिला ही नहीं है। लेकिन अगर हमने प्रार्थना की और हार नहीं मानी है, खटखटाया है, मांगा है, खोजा है, तो हमने देखा कि परमेश्वर जवाब देता है। आज पहली बात हम लोग सबको एग्री करना है, परमेश्वर चाहते हैं हम लोग प्रेयर करें। तुम्हारी लाइफ का कोई भी मैटर इतना छोटा नहीं है कि तुम उसको लेके परमेश्वर के साथ में प्रार्थना नहीं कर सकते हो। कई बार हम जब लाइफ में तकलीफों में होते हैं या गमों से जा रहे होते हैं या कुछ नहीं चल रहा होता लाइफ में, तो हम लोग संदेह करते हैं क्या गॉड चाहते हैं हम प्रेयर करें, क्या वो इंटरेस्टेड है, क्या वो सुनते हैं, क्या ये मैटर करता है। और यही तो शैतान चाहता है कि हम कंफ्यूज हो जाए, डाउट्स में रहे। बट मैं आपको बताना चाहता हूँ, परमेश्वर चाहते हैं हम प्रार्थना करें। Yeshu ने प्रॉमिस किया कि हम प्रार्थना करें तो जवाब मिलेगा। Yeshu ने बोला कि तुम मुझ में बने रहो और मैं तुम में, तो जो तुम मेरे नाम से मांगोगे मैं वो तुम्हें दूंगा। क्या आपको शादी करनी है? क्या आपका काम है? क्या आपको फाइनेंशियल ब्लेसिंग चाहिए? क्या आपको परिवार में ब्लेसिंग चाहिए? क्या आपको आत्मा बचानी है? क्या सेवा करनी है? क्या लोगों को प्रभु के बारे में बताना है? क्या अच्छा जीवन जीना है? क्या भले काम करना है? प्रभु Yeshu जिसमें कोई पाप नहीं था, वह व्यक्ति का ऐसा प्रार्थना जीवन था। हम जो अपनी गलतियों से आधा टाइम परेशान रहते हैं, हम अगर प्रार्थना में आगे नहीं बढ़ेंगे, हम कैसे आगे बढ़ेंगे? प्रभु Yeshu जिसमें कोई पाप नहीं था और अपनी प्रेयर लाइफ को लेके इतने सीरियस और इतने फर्वेंट थे, तो हम जो उसके लहू से धुले हैं, और फिर भी प्रतिदिन अपने शरीर की कमजोरियों का अनुभव करते हैं। हम प्रार्थना में ढीले कैसे हो सकते हैं? आज से कितने लोग मन बनाना चाहते हैं? जितनी बिजी लाइफ उतना स्ट्रांग प्रेयर लाइफ। कभी भी public life at the cost of private life नहीं। सुबह उठ के देर रात को हमेशा अकेले लंबी प्रार्थना। प्रभु Yeshu प्रार्थना वाले व्यक्ति थे, अकेले स्थान खोजते थे, पहाड़ में प्रार्थना, निर्जन प्रदेश में प्रार्थना, दूसरों के साथ भी प्रार्थना करते थे, लेकिन अकेले का प्रार्थना उन्होंने नहीं छोड़ा। वो प्रार्थना मरते समय भी प्रार्थना की, लाइफ में कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन से पहले प्रार्थना की, जब लाइफ बिजी थी प्रेयर की, प्रलोभन आने से पहले प्रेयर की, जब रोटी मछली का चमत्कार किया तब पूरी रात प्रार्थना की। हम लोग एक चमत्कार हो जाए, हम लोग एक साल प्रार्थना नहीं करें। अगर हमारे जीवन में हम ऐसे ही चमत्कार देखें तो हम और ढीले हो जाएंगे, प्रार्थना नहीं करेंगे। लेकिन प्रभु Yeshu बड़े चमत्कारों के बाद प्रार्थना में समय बिताया। रात को उठ के प्रार्थना की, सवेरे जल्दी उठ के प्रार्थना की, प्रार्थना से अपनी सेवकाई चालू की, अपने चेलों को चुनने से पहले प्रार्थना की, अर्ली मॉर्निंग सुबह सुबह प्रार्थना की, लेट नाइट प्रार्थना की, पहाड़ में प्रार्थना की, प्रार्थना करते हुए ही मरे। जो कुछ भी हम जीवन में करते हैं प्रार्थना उस पर प्रभाव डालती है। तो हम लेट नाइट प्रेयर करते हैं, लेट नाइट प्रेयर डिलीवरेंस के लिए अच्छे हैं, बंधन तोड़ने के लिए अच्छे हैं, but early morning prayers blessing के लिए बहुत अच्छे हैं। सोचो तुम चार बजे उठे हो और तुम उनको आज जितने काम करने हैं उन सब के लिए प्रार्थना कर ली। मेरा चैलेंज है, एक महीना करके देखो, तुम्हारी लाइफ ऐसे स्मूथ चलेगी। तुमको दिन भर अपने कामों में परमेश्वर का अद्भुत अनुग्रह दिखेगा। तुमको समझ में आएगा एंजल्स तुम्हारे बिहाफ में रिलीज किए गए हैं। तुमको मालूम चलेगा तुम जहां जा रहे हो तुम फेवर देख रहे हो। हम जो कुछ भी जीवन में करते हैं प्रार्थना उसको प्रभावित करती है। और कभी भी हमको लगा कि प्रार्थना या ये विषय परमेश्वर के लिए मायने नहीं रखता, परमेश्वर भला है, वो अपने बच्चों को आशीष देना चाहता है। कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो इतनी तुच्छ है कि हम उसके लिए प्रार्थना नहीं करें। हमारा आत्मिक जीवन प्रार्थना की जरूरत है, हमारी कमजोरियां प्रार्थना की जरूरत है। लाइफ में प्रॉब्लम्स है, उन प्रॉब्लम्स के लिए प्रेयर करना जरूरी है। क्या लाइफ में चैलेंजेस है, उन चैलेंजेस के लिए प्रेयर करना जरूरी है। मेरी जो कमजोरी है, मेरे जो प्रलोभन है, उनके लिए प्रार्थना करनी जरूरी है। मेरे करेक्टर के लिए मुझे प्रार्थना करने की जरूरत है। अगर जीवन में लड़ाई चल रही है, उन लड़ाइयों के लिए प्रार्थना करने की जरूरत है। अगर लाइफ में कुछ रिलेशनशिप्स है, इंपॉर्टेंट है, उन रिलेशनशिप्स के लिए प्रेयर करने की जरूरत है। अगर परमेश्वर के कोई वादे हैं, उन वादों के लिए प्रार्थना करने की जरूरत है। अगर आपकी शादी हुई है, आपकी शादी के लिए प्रार्थना करने की जरूरत है। अगर आपके बच्चे हैं, आपको बच्चों को प्रार्थना की जरूरत है। अगर आपके माँ बाप है, आपके माँ बाप के लिए प्रार्थना की जरूरत है। अगर आप काम करते हो, आपको प्रार्थना की जरूरत है। आपको आपके बॉस के लिए प्रार्थना करने की जरूरत है। आपको आपके हाथों के काम के लिए प्रार्थना करने की जरूरत है। अगर आपकी लाइफ में कोई नीड है, आपको प्रेयर की जरूरत है।
आपको विनम्र बनना है, आपको प्रार्थना की जरूरत है। परमेश्वर के ज्ञान में आगे बढ़ना है, प्रार्थना की जरूरत है। आपको आपके देश के लिए प्रार्थना करने की जरूरत है, सेवकाई के लिए प्रार्थना करने की जरूरत है। वचन कहता है बिना रुके प्रार्थना करो, हर चीज के लिए प्रार्थना करो। ये पहली बात हमको गांठ बांधनी है। जब भी हम परमेश्वर को लाइफ में इन्वॉल्व करते हैं, परमेश्वर लाइफ में इन्वॉल्व है। जब भी हम परमेश्वर का हस्तक्षेप किसी स्थान में, किसी रिश्ते में, जीवन की किसी भी चीज में मांगते हैं, इसका मतलब हमने सर्वोच्च परमेश्वर को अपने जीवन में इन्वॉल्व किया है प्रार्थना के द्वारा, क्योंकि प्रार्थना ही वो तरीका है हम परमेश्वर के सम्मुख आ सकते हैं। तो मैं क्यों प्रार्थना करूं? प्रभु जैसे, प्रभु Yeshu जैसे क्यों प्रार्थना करूं? प्रभु Yeshu ने अपने लिए प्रार्थना की, अपने चेलों के लिए प्रार्थना की, भविष्य में जितने चेले होंगे उनके लिए प्रार्थना की, अनुग्रह के लिए प्रार्थना की, जय पाने के लिए प्रार्थना की, अपने प्रलोभन में प्रार्थना की। आज किसी को समझ जाए यदि हम जीवन में स्ट्रगल कर रहे हैं, उसका बहुत बड़ा रीजन है हमारी प्रेयर लाइफ। क्योंकि हम पब्लिक में कुछ करना चाहते हैं लेकिन हमारी प्राइवेट लाइफ वीक है। कभी भी प्रभु Yeshu ने प्राइवेट लाइफ के कॉस्ट में पब्लिक लाइफ नहीं जी है। हम लोग आज क्या याद कर रहे हैं मन से? जितना बिजी होंगे उतनी स्ट्रांग प्रेयर लाइफ। ऐसा बोलेंगे, जितना बिजी मैं रहूंगा उतनी स्ट्रांग प्रेयर लाइफ। अपने पति और पत्नी को भी छोड़ दो थोड़ा समय के लिए, थोड़ी देर बख्श दो, जान रिलीज करो। नहीं कई पति पत्नी मैग्नेट की तरह चिपक जाते, नहीं जानो मेरी आंख के सामने से मत जाओ। अब शादी शारीरिक चीज है, आत्मिक चीज नहीं है। आत्मा पे, प्राणों पे परमेश्वर का अधिकार है। वचन कहता है कि पत्नी का शरीर उसका अपना नहीं है, पति का है। पति का शरीर उसका अपना नहीं है, पत्नी का है। लेकिन उनके आत्माएं परमेश्वर की है। तो हमको अपने मैरिड लाइफ में, अपने वर्क लाइफ में, अपने अगर कोई स्कूल कॉलेज में उस लाइफ में, हर लाइफ में, कोई Ministry कर रहा है उस लाइफ में, सब लाइफ में एक सेपरेट टाइम की जरूरत है जो सिर्फ हमारे और परमेश्वर के साथ हो। बीइंग अलोन विद गॉड। मैं बोले परमेश्वर के साथ अकेले, जहां हम कभी अकेले नहीं है, but being alone with God, ये एक हैबिट है। कुछ दिन पहले मैंने बताया था ना, अच्छी आदत अच्छा जीवन, बुरी आदत बुरा जीवन। एक स्थान है हम अपने पापों का पश्चाताप कर सकते हैं, अपने गुनाहों को कबूल कर सकते हैं। एक स्थान है हम हम्बल होके ग्रेस मांग सकते हैं। एक स्थान है हम अपने चैलेंजेस में गॉड को बुला सकते हैं। एक स्थान है हम परमेश्वर से अकेले में बात करके उनको उनके प्रॉमिसेस याद दिला सकते हैं। एक स्थान हम परमेश्वर से अनुग्रह की अपील कर सकते हैं, दया की अपील कर सकते हैं। तो पति पत्नी एक दूसरे को थोड़ी जगह दो। क्या दो? बोलो प्रिय जा थोड़ा समय परमेश्वर के साथ बिता। और पॉइंट क्या है? आई I mean mean, अगर कोई मैरिड भी है उसको ये जानना जरूरी है कि सोल पे खाली गॉड का क्लेम है, आमीन। मैन की हाईएस्ट ड्यूटी है वो परमेश्वर के सामने खड़ा होना सीखे। एक मिनिस्टर की पहले ड्यूटी होती है, पहले वो सेवा करना नहीं जाता है, पहले वो परमेश्वर की उपस्थिति में खड़ा होना सीखता है। आमीन। और हम सबको, नो मैटर हम लोग स्टूडेंट हो या हम लोग मैरिड हो या हम लोग वर्किंग प्रोफेशनल हो या हम लोग सेवा कर रहे हो, हम सबकी ड्यूटी है पहले परमेश्वर के सामने खड़े रहने की आदत डालनी है, परमेश्वर के सामने खड़े रहना सीखना है। आमीन। क्या मन बना रहे हैं कि कुछ टाइम सिर्फ मेरा है परमेश्वर के साथ और किसी चीज का नहीं है? पार्क में जाओ, पहाड़ पे जाओ, गुफा में जाओ, छत पे जाओ, रूम लॉक कर लो, बाथरूम में प्रेयर करो, या तो अगर भीड़ में ही जीवन है कान में ईयरफोन लगा के अपने आप को अकेला कर लो, लेकिन अपने आप को अलग करने की आदत, थोड़ा समय अपने आप को अलग किया, क्योंकि प्रेयर सीक्रेट में होता है। अब देखो प्रभु Yeshu खुद उसका रोल मॉडल है। प्रभु Yeshu पहाड़ में जाते, तो हम नाइजीरिया में थे, हमको रात को एक पहाड़ ले गए, प्रेयर माउंटेन, बारह बजा घंटी टिंग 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 टिंग, वो ऐसे घंटी बजी, झाड़ियों से लोग निकल निकल के आके प्रार्थना करने लग गए, कोई आराधना करने लग गया। तो हम बोले यहाँ तो प्रेयर माउंटेन ही नहीं है, पहाड़ नहीं है, मतलब हम प्रार्थना नहीं कर सकते। पहाड़ का मतलब है एकांत। हम लोग के पास लाइफ में प्राइवेट स्पेस नहीं है। एग्री करते हैं हम लोग? एक तो शहरी जीवन में ऐसे ही नहीं है, राइट? हम लोग के पास पर्सनल स्पेस नहीं है। सी, अकेले करने का फायदा क्या है? जैसे हम अकेले होते हैं लाइफ में उन चीजों के बारे में सोचने लगते हैं जो सोचना जरूरी है। तभी तो जाओ खुले में प्रार्थना करो। हम, हम तो बंद में नहीं कर सकते प्रार्थना, खुले में प्रार्थना करो। जीसस निर्जन प्रदेश में प्रार्थना किए, पहाड़ में प्रार्थना किए, एकांत में प्रार्थना किए। और आज बोले मैं आप बोलना क्या चाहते हैं? हम बोलना चाहते हैं कि अपनी लाइफ में एक प्राइवेट स्पेस बनानी है जो खाली गॉड और हमारे बीच की जगह है। आमीन। और कभी भी इतना बिजी नहीं हो जाना है कि हम लोग उस जगह को कॉम्प्रोमाइज कर दिए। हमारे सारे फेलियर्स का रीजन है कि हम प्रार्थना में डटे नहीं रहे। हमने शुरुआत की, हम हार मान गए। तो पहली बात क्या सीखी हमने कि जब भी हम परमेश्वर को किसी भी क्षेत्र में प्रार्थना करके बुलाते हैं या अपने लाइफ के किसी भी सिचुएशन में इन्वॉल्व करते हैं, वहां गॉड इन्वॉल्व है। कोई ऐसे नहीं सोचे जस्ट because हम क्रिश्चियन है गॉड सब जगह इन्वॉल्व है, गॉड तो वर्ल्ड में सब जगह इन्वॉल्व है। बट प्रेयर वो माध्यम है जब हम परमेश्वर को अपने जीवन के किसी क्षेत्र में न्योता दे सकते हैं, जब हम परमेश्वर के आशीष मांग सकते हैं, उसका अनुग्रह मांग सकते हैं, उसका हाथ मांग सकते हैं, पवित्र आत्मा का सामर्थ और अगुवाई मांग सकते हैं, एंजेलिक Ministry मांग सकते हैं। आइए नीति वचन तीन का पांच और छह पढ़ते हैं। अपने पूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रख, तू अपनी समझ पर भरोसा मत रख। उसको तू अपने सब कामों में याद रख, वही तेरी सब राहों को सीधा करेगा।
आमीन। That means तुम्हारे लाइफ में जो टेढ़े मेढ़े रास्ते हैं उनको परमेश्वर सीधा कर देंगे। दूसरी बात हमको क्या सीखनी है, हमको हर बात में प्रार्थना इसलिए करनी है कि जब भी हम प्रार्थना करते हैं हम सुपर नेचुरल एलिमेंट को हर सिचुएशन में जोड़ देते हैं। मतलब हम हर सिचुएशन में, हर परिस्थिति में एक अलौकिक एंगल जोड़ देते हैं। हम परमेश्वर को वहां, परमेश्वर की कृपा, उसकी उपस्थिति, स्वर्गदूतों की Ministry उस जगह जोड़ देते हैं। आमीन। अब वचन क्या बोल रहा है? अपने आप पर भरोसा मत रखो। हम लोग क्या करते हैं? अपने आप पर भरोसा रखते हैं। ये हम लोग एक्सेप्ट करते हैं कि एज मैन हम लोग का फर्स्ट रिस्पॉन्स ये होता है, हम लोग अपने आप पे ट्रस्ट करते हैं, राइट? बट यही तो ब्रोकननेस काम की है ना। वो व्यक्ति जिसका भरोसा अपने आप पर नहीं है वो क्या करता है? अपने सब काम में गॉड को इन्वॉल्व करता है, क्योंकि उसको मालूम है परमेश्वर की कृपा के बिना वो कुछ नहीं कर सकता है। आमीन। तो मैं जब प्रार्थना करूं, हर किसी भी विषय के लिए करूं, मैं क्या कर रहा हूं? उस रिश्ते में, उस काम में, उस कठिनाई में, उस परिस्थिति में, उस सेवा में मैं परमेश्वर के सामर्थ्य को जोड़ रहा हूं। आमीन। मैं परमेश्वर के लिए द्वार खोल रहा हूं कि परमेश्वर उस जगह को आशीष दे सकते हैं। तीसरी बात, प्रार्थना आशीष लेके आती है, क्योंकि इस पृथ्वी में सब कुछ श्रापित है। लाइफ का हर एरिया कर्स से अफेक्टेड है, हर जगह बंधन है, हर जगह रुकावटें हैं। जब हम प्रार्थना करते हैं हम रुकावट को तोड़ सकते हैं, रास्ते खुल सकते हैं। I mean, खटखटा और खोला जाएगा, किसी को समझ नहीं आएगा ये प्रार्थना में खटखटाना क्या है। लेकिन जब जीवन में सब जगह द्वार बंद रहेंगे ना, तब समझ में आएगा खटखटाने की वैल्यू क्या है। क्योंकि जब गेट मिलता है ना और गेट बंद रहता है, उस समय नॉक करने की बहुत जरूरत होती है, नहीं तो कोई खोलता नहीं है। हम लोग कई बार लाइफ में कोई गेट बंद है एक्सेप्ट कर लेते हैं, क्योंकि ये गेट बंद है मतलब गॉड की विल नहीं है। लेकिन अब जब भी गेट दिखे खटखटाना, देखो खटखटा और खोला जाएगा, ऐसे हम लोग को समझ में आता है, लगता है ठीक है मांगो, प्रेयर मांगने के बारे में खटखटाने की क्या वैल्यू। बट तुम सोचो तुम काम करने के रास्ता बंद है, तुम्हारे फाइनेंसेस के रास्ता बंद है, तुम शादी करने जा रहे हो रास्ता बंद है, तुम जो काम करते हो रास्ता बंद है, तुम जहां जाते हो तुम्हारे लिए डोर बंद रहता है। तब तुमको समझ में अच्छा डोर की पूजा नहीं करनी है, डोर के सामने लेट के भूख हड़ताल नहीं करनी है, गेट के आगे, गेट पे अपना माथा नहीं फोड़ना है, खटखटाना है। कब तक? जब तक खोला नहीं जाता। मतलब ये सत्य है कि परमेश्वर की प्रभुता हर चीज पे है, लेकिन ये भी सत्य है कि लाइफ में जो कुछ हो रहा है वो परमेश्वर की प्रभुता नहीं है। बहुत से रास्ते इसीलिए बंद है कि इस दुनिया में अच्छे काम के रास्ते स्वाभाविक रूप से मुश्किल होते हैं, और उसको अगर हम परमेश्वर की प्रभुता समझ लेंगे तो लाइफ में जो कुछ, फिर तो क्या है, केले का छिलका देख के क्या बोलना पड़ेगा, आज फिसलना पड़ेगा, क्योंकि प्रभु यही चाहते हैं। पर जब लाइफ में बंद द्वार है, उस समय क्या है, खटखटाओ और खोला जाएगा। मतलब इस कर्स लाइफ में ब्लेसिंग कैसे आती है? जब हम परमेश्वर के पास प्रार्थना में जाते हैं। आमीन। अब देखो चौथी बात, हम कितनी बार बाइबल में बार बार एक बात पढ़ेंगे, और स्वर्गदूत उसकी सेवा कर रहे थे, और स्वर्गदूत उसकी सेवा कर रहे थे। मतलब हम स्वर्गदूतों की Ministry मांग सकते हैं। जब हम प्रार्थना करते हैं तो स्वर्गदूत रिलीज किए जाते हैं हमारे बिहाफ में। पांचवी बात, हम हर बात में प्रार्थना क्यों करनी है, हर विषय के लिए प्रार्थना क्यों करनी है? क्योंकि प्रार्थनाओं के द्वारा हम परमेश्वर के वादों को अपने जीवन के हर क्षेत्र में पूरा होते हुए देख सकते हैं। अगर कोई प्रोफेसी है तो अपने आप फुलफिल नहीं होती। प्रोफेसी है मतलब हमको परमेश्वर की इच्छा मालूम है, परमेश्वर क्या करना चाहते हो मालूम है। लेकिन एक एग्जाम्पल जो मैं हमेशा देता हूं, जब लाइफ में प्रोफेसी आती है क्या आता है, उसके साथ प्रॉब्लम्स आ जाती है, और हर जगह से उसी प्रोफेसी के अगेंस्ट में रुकावट आती है, और हमको लगता है कि परमेश्वर विलंब करे। परमेश्वर विलंब नहीं कर रहे, परमेश्वर ने तुमको भविष्य का कुछ हिस्सा दिखा दिया, परमेश्वर ने तुमको अपने वादे दिखा दिए। अब तुम्हारा काम है प्रार्थना में परमेश्वर के सम्मुख आके उन वादों को अपने जीवन में पूरा होते हुए देखना। शादी टूट गई, गॉड की विल थी। बच्चा गिर गया, गॉड की विल थी। हम फेल हो गए, गॉड की विल थी। नहीं, हमको गॉड का प्रॉमिस है और अभी हम कुछ देख रहे हैं जो जो हमको फुलफिलमेंट नहीं लग रही, बट हम प्रार्थना के द्वारा गॉड के प्रॉमिसेस को अपने लाइफ में देख सकते हैं। अगली बात, प्रार्थना पवित्र आत्मा का सामर्थ हमारे जीवन में ले आता है। हमको निरंतर प्रार्थना करना है कि हम पवित्र आत्मा से भर के जिए। चेलों ने प्रार्थना की, क्यों? फादर के प्रॉमिस के लिए। प्रॉमिस क्या? मांगो और दिया जाएगा। यदि हमारे माता पिता बुरे होते हुए भी सहज हमें अच्छी चीजें दे देते तो मांगने पर हमारा पिता हमें पवित्र आत्मा क्यों नहीं देगा? आमीन। तो जब प्रेयर की बात है, स्पेशली प्रभु के वचन है कि पवित्र आत्मा मांगो, मांगो कि तुम पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से भरो। और आखिरी बात, प्रार्थना करो कि हम शैतान के हर एक रुकावट को तोड़ सके। मेरे साथ बोलेंगे, जितना बिजी उतनी स्ट्रांग प्रेयर्स। I mean, मैं चाहता हूं आज इस मैसेज में ऑब्वियसली अगर एक मैसेज प्रीच हो रहा है तो हर जन को अलग प्रकाशना मिलती है, अलग समझ मिलती है। पर मैं चाहता हूं कि हम लोग सब इस बात को समझ जाए, जीसस जिसने कोई पाप नहीं किया, जीसस जो परमेश्वर के इकलौते बेटे हैं, जीसस जिनको होली स्पिरिट विदाउट मेजर मिली, जीसस जिसने मिरेकल्स किए, अंधों को आंख दी, मरे को भी उठा दिया, वो मैन ऑफ प्रेयर थे। और हम सबको आज ठान लेना है कि हमको प्रार्थना का व्यक्ति बनना है। आमीन। हमको भी या रात को उठ के या अर्ली मॉर्निंग उठ के या दिन में अपने आप को अलग करके हमको अलग भी कुछ समय बिताना है जहां हम परमेश्वर के सम्मुख आके निरंतर प्रार्थना कर सके। क्योंकि जीसस जो हमारा रोल मॉडल है, he is a man of prayer, प्रार्थना का व्यक्ति। क्या प्रार्थना का व्यक्ति बनना चाहते हो?